delhi में लॉकडाउन के दूसरे दिन shaheen bagh के धरना स्थल को पुलिस ने पूरी तरह खाली करा दिया है। मंगलवार सुबह यहां मौजूद प्रदर्शनकारियों से धरना स्थल को खाली करने की अपील की गई थी, लेकिन वो नहीं माने। ऐसे में उनके खिलाफ कार्रवाई करने की बात कही है Delhi Police ने। मौके से कुछ प्रदर्शनकारियों को भी पुलिस ने हिरासत में लिया है। पिछले 3 महीने से सड़क बंद कर चल रहे धरने के लिए लगे सभी टेंट को पुलिस ने सुबह निकलवा दिया। इसके अलावा जाफराबाद इलाके में भी भारी सुरक्षा बल तैनात किया गया है। आपको बता दें कि रविवार को जनता कर्फ्यू के दिन से ही shaheen bagh के प्रदर्शनकारियों के बीच तनाव चल रहा था। जनता कर्फ्यू के विरोध और समर्थन को लेकर प्रदर्शनकारी दो गुटों में बंट गए थे। इसे लेकर दोनों पक्षों में बवाल इस हद तक बढ़ गया कि प्रदर्शनकारियों ने एक दूसरे पर जूते चप्पल तक फेंके। प्रदर्शनकारियों का एक गुट शुरू से ही कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए प्रदर्शन स्थगित करने के समर्थन में था, जबकि दूसरा गुट आज भी पुलिस की कार्रवाई से पहले तक नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ धरना जारी करने के पक्ष में अड़ा हुआ था। रविवार से ही यहां पर बवाल की आशंका थी, जिस वजह से भारी पुलिस फोर्स को तैनात कर दिया गया था। Video desk, amarujala.com।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।